इबरानियों के नाम पत्री दसवा अध्याय क्योंकि विवस्ता जिसमें आने वाली अच्छी वस्तों का प्रतिविम्भ है पर उनका असली स्वरूप नहीं, इसलिए उन एक ही प्रकार के बलेदानों के द्वारा जो प्रतिवर्ष अच्चूक चढ़ाय जाते हैं, पास आने विवेक उन्हें पापी न ठहराता, परंतों उनके द्वारा प्रतिवर्ष पापों का स्मरण हुआ करता है, क्योंकि अन होना है कि बैलों और बकरों का लोहु पापों को दूर करे, इसी कारण वह जगत में आते समय कहता है कि बलिदान और भेट तूने न चाही, पर मेरे एक देह तैयार किया, होम बलियों और पाप बलियों से तू प्रसंद नहीं हुआ, तब मैंने कहा, देख, मैं आ गया हूँ, पवित्र शास्त्र में मेरे विश्य में लिखा हुआ है, ताकि हे परमेश्वर तेरी इच्छा पूरी करूं, उपर तो वह कहता है कि ना तूने बलिदान और भेंट और होम बलियों और पाप बलियों को चाहा, और ना उन से प्रसंद हुआ, यद्यपी ये बलिदान तो व्यवस्था के अनुसार चढ़ाए जाते हैं, फिर यह भी कहता है कि देख, मैं आ गया हूँ, ताकि तेरी इच्छा पूरी करूं, निदान वह प एक याजक तो खड़े होकर प्रति दिन सेवा करता है, और एक ही प्रकार के बलिदान को जो पापों को कभी भी दूर नहीं कर सकते, बार बार चढ़ाता है, पर यह व्यक्ति तो पापों के बदले एक ही बलिदान सरवदा के लिए चढ़ा कर परमेश्वर के दहिने जा बै जो पवित्र किये जाते हैं, सरवदा के लिए सिध्ध कर दिया है, और पवित्रात्मा भी हमें यही गवाही देता है, क्योंकि उसने पहले कहा था कि प्रभु कहता है, कि जो वाचा मैं उन दिनों के बाद उन से बांधूंगा, वह यह है, कि मैं अपनी विवस्थाओं को पर लिखूंगा और मैं उनके विवेक में डालूंगा। फिर वे यह कहता है कि मैं उनके पापों को और उनके अधर्म के कामों को फिर कभी स्मरण न करूंगा। और जब इनकी क्षमा हो गई है तो फिर पाप का बलिदान नहीं रहा। सोहे भाईयों, जबकि हमें ईशू के लोहू के द्वारा उस नए और जीवते मारक से पवित्र स्थान में प्रवेश करने का हिया हो गया है, जो उसने परदे अर्थात अपने शरीर में से होकर हमारे लिए अभिशेक किया है और इसलिए कि हमारा ऐसा महान याजक है जो परमे को शुद्ध जल से धुलवा कर परमेश्वर के समीप जाएं और अपनी आशा के अंगिकार को द्रड़ता से थामे रहें, क्योंकि जिसने प्रतिग्या किया है वह सच्चा है, और प्रेम और भले कामों में उसकाने के लिए एक दूसरे की चिंता किया करें, और एक दूसरे के साथ एकटा होना न छोने, जैसे कि कितनों की रीती है, पर एक दूसरे को समझाते रहें, और ज्यों ज्यों उस दिन को निकट आते देखो, त्यों त्यों और भी अधिक यह किया करो, क्योंकि सच्चाई की पहिचान प्राप्त करने के बाद, यदि हम जान बुझ कर कर देगा, जबकि मूसा की विवस्था का न मानने वाला, दो या तीन जनों की गवाही पर बिना दया के मार डाला जाता है, तो सोच लो, कि वह कितने और भी भारी दंड के योग्य ठहरेगा, जिसने परमेश्वर के पुत्र को पाउं से रौंदा, और वाचा के लोहु को, जिसके द्वारा वह पवित्र ठहराया गया था, अपवित्र जाना है, और अनुग्रह की आत्मा का अपमान किया, क्योंकि हम उसे जानते हैं, जिसने कहा कि पल्टा लेना मेरा काम है, मैं ही बदला दूँगा, और फिर यह है कि प्रभू अपने लोगों का न्याय करेगा, जीवते परमेश्वर के हाथों में पढ़ना भयानक बात है, परंतो उन पहले दिनों को स्मरण करो, जिन में तुम जोती पाकर दुखों के बड़े जहमेले में स्थिर रहे, कुछ तो यों कि तुम निंदा और कलेश सहते हुए तमाशा बने, और कुछ यों कि तुम उनके साजी हुए जिनकी दुर्दर्शा की जाती थी, क्योंकि तुम क्याजियों के दुख में भी दुखी हुए और अपनी संपत्ती भी आनंद से लुटने दी, यह जानकर कि तुम्हारे पास एक और भी उत्तम और सरवदा ठैरने वाली संपत्ती है, सो अपना हियाव न छोड क्योंकि उसका प्रतिफल बड़ा है, क्योंकि तुम्हें धीरज धरना अवश्य है, ताकि परमेश्वर की इच्छा को पूरी करके तुम प्रतिग्या का फल पाओ, क्योंकि अब बहुत ही थोड़ा समय रह गया है, जबकि आने वाला आएगा और देर न करेगा, और मेरा ध कि प्राणों को बचाएं